नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। तो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे MAZGON DOCK SHIPBUILDERS के बारे में, क्या आपको इस शेयर पे निवेश करना चाहिए नहीं, और इस शेयर में जो आपको आने वाले टाइम में क्या टारगेट देखने को मिलेंगे, कहाँ इस शेयर का सपोर्ट बनेगा, कहाँ पे रेजिस्टेंस, सारा हम आपके लिए क्लियर कर देंगे। क्यों हम इस स्टॉक पे इतना ज़्यादा बुलिश हैं, अभी भी क्यों बुलिश हैं, नेक्स्ट टारगेट इस शेयर में क्या बनेंगे वो क्लियर करके देंगे। फंडामेंटल्स क्या इंडिकेट करें, चार्ट सेटअप क्या इंडिकेट करें, सारा हम आपको लोग जो है क्लियर कर देंगे। तो अगर आप इस शेयर में निवेशक के निवेश करने की सोच रहे हैं तो वीडियो एंड तक जरूर देखेगा। तो चलेगा इस स्टॉक का जो है एनालिसिस शुरू करते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे MAZGON DOCK SHIPBUILDERS के बारे में, इसके फंडामेंटल्स के बारे में, इसके फंडामेंटल्स क्या इंडिकेट करें। तो चलिए स्टॉक का फंडामेंटल एनालिसिस शुरू करते हैं। तो गाइस, ओनरशिप के बारे में बात करें तो आप देखते हैं 84% जो है क्लोजली हेल्ड है और फ्री फ्लोट में सिर्फ 15% है। तो गाइस, जो स्टॉक है वो काफ़ी हेल्दी जो है डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है ओनरशिप का। एक तो ये गवर्नमेंट ओन्ड जो है कंपनी है, तो यहाँ पे ओनरशिप जो है ज़्यादातर जो है गवर्नमेंट अपने पास ही रखेगी। तो यहाँ पे जो ओनरशिप डिस्ट्रीब्यूशन है यहाँ पे कोई कमी नहीं है। वैल्यूएशन रेशियो के बारे में बात करें तो कंपनी की वैल्यूएशन में काफ़ी स्ट्रॉन्ग हमें जो है जंप देखने को मिला, पी में भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग जंप देखने को मिला, लेकिन इतना स्ट्रॉन्ग बुलिश ट्रेंड आने के बावजूद भी स्टॉक जो है अभी ओवरबॉट जोन में नहीं गया है, ना ही ओवर वैल्यूड जोन में गया है। और यहाँ पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग जो है हमें एक जो है वैल्यूएशन देखने को मिल रही है, पर अभी भी वैल्यूएशन काफ़ी फेयर है और इस प्राइस पे भी वैल्यूएशन काफ़ी फेयर है, क्योंकि कंपनी की जो अर्निंग्स है वो इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। और कंपनी को हम आपको पहले ही बता चुके हैं, आठ साल के पहले ही इनको जो है एडवांस ऑर्डर मिले हैं और इनकी ऑर्डर बुक जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, तो यहाँ पे कोई कमी नहीं है। ग्रोथ एंड प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में बात करें, कंपनी का रेवेन्यू हर क्वार्टर में बढ़ते गया है, नेट इनकम जो है वो हर क्वार्टर में बढ़ती गई है, प्रॉफिट मार्जिन जो है वो हर क्वार्टर में काफ़ी शानदार तरीके से ग्रो है। तो ये जो यहाँ पे ग्रोथ एंड प्रॉफिटेबिलिटी ये हमें खुद इंडिकेट करे कि इनके जो आठ साल के एडवांस ऑर्डर इनके वहाँ और काफ़ी बड़े बड़े ऑर्डर है, तो उसका जो पॉजिटिव इम्पैक्ट है वो कितना ज़्यादा जो है इस स्टॉक पे पड़ा है। ग्रोथ एंड प्रॉफिटेबिलिटी पे कंपनी का जो ग्रॉस प्रॉफिट है वो काफ़ी शानदार तरीके से बढ़ रहा है, एबिटा काफ़ी शानदार तरीके से बढ़ रहा है, नेट इनकम जो है वो काफ़ी शानदार तरीके से बढ़ रही है। कंपनी का जो डिविडेंड हिस्ट्री, कंपनी डिविडेंड भी देती है टाइम टू टाइम बेसिस पे। फाइनेंशियल हेल्थ के बारे में बात करें, आप देखते हैं डेप्ट कितना कम है, फ्री कैश फ्लो कितने स्ट्रांगली बढ़ा और कैश एंड इक्विवेलेंट्स तो कितने स्ट्रॉन्ग तरीके से जो है ग्रो हुए हैं। तो गाइस अभी भी कहूँगा MAZGON DOCK SHIPBUILDERS में आप बैठे, आपको पता है हमने आपको 400-500 के लेवल से इस शेयर पे बाय कॉल दी है। तब से हमने आपको कहा है कि आप लोग जो इस शेयर पे बैठी, ये शेयर आपको डिसअपॉइंट नहीं करेगा, ये शेयर बहुत स्ट्रांगली जो आने वाले टाइम में ग्रो करेगा। अभी तो इसको जो है ऑर्डर मिलने शुरू हुए हैं गाइस, अभी इसको बहुत ऑर्डर मिलेंगे। और जो मेक इन इंडिया का जो है गवर्नमेंट की स्कीम, उसका डायरेक्ट बेनिफिशरी जो है MAZGON DOCK SHIPBUILDERS है। तो अभी भी ये शेयर में काफ़ी जूस है और काफ़ी पोटेंशियल है, तो इस शेयर को जो है होल्ड करके बैठिए, ये शेयर आपको डिसअपॉइंट नहीं करेगा। तो चलिए अब इसका चार्ट सेटअप आपको एक्सप्लेन करके देते हैं।
गाइस यहाँ पे अब हम आपको MazgonaDock SHIPBUILDERS का चार्ट सेटअप एक्सप्लेन करके देंगे और यहाँ पे बताएंगे क्या सेटअप बन रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी स्ट्रॉन्ग बुलिश ट्रेंड बना और काफ़ी पॉजिटिव सेटअप बना है। पहले लेग की रैली बनी, फिर कंसोलिडेशन फेज बना, फिर ब्रेकआउट हुआ और अभी दूसरे लेग की रैली जो है बनी है और मिनिमम तीन लेग की रैली जो है स्टॉक में आती ही आती है। तो अभी जो है एक, एक लेग की रैली और बची हुई गाइस स्टॉक में। तो मैं आपको यही राय दूंगा और आपको यही सलाह दूंगा, यहाँ पे जो है अभी स्टॉक यहाँ से दुगना होने की क्षमता रखता है। 1450 का आप स्टॉप लॉस लेके चलिए, यहाँ से स्टॉक जो है 3000 से 4000 होने की भी क्षमता रखता है। आपने इसको जो है पेशेंस, पेशेंटली जो है होल्ड करना है। आपको पता है हम आपको काफ़ी पहले से जो है स्टॉक पे बाय कॉल दे रहे हैं और तकरीबन 400-500 के लेवल से इस शेयर में बाय कॉल दे रहे हैं। हम खुद ही स्टॉक पे काफ़ी ज़्यादा बुलिश है। तो अभी भी आप MAZGON DOCK SHIPBUILDERS पे बेफिक्र होकर पोजीशंस बनाइए। ये शेयर आपको बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं करेगा। इस शेयर में आपको काफ़ी स्ट्रॉन्ग जो है कमाई देखने को मिलेगी। कंपनी का जो ट्रेंड है पॉजिटिव है, फंडामेंटल पॉजिटिव है, न्यूज़ ओरिएंटेड जो भी इसके रिगार्डिंग है वो सारी पॉजिटिव है और डिफेंस सेक्टर में काफ़ी स्ट्रॉन्ग रैली बनी है। आने वाले टाइम में भी इसके बहुत बड़े बड़े ऑर्डर मिलेंगे। तो MAZGON DOCK SHIPBUILDERS आपको डिसअपॉइंट नहीं करेगा। अर्निंग्स कंपनी की स्टॉक की काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। सेकंड लेग की रैली अभी स्टॉक में बनी हुई है गाइस। इसके बाद जो है थर्ड लेग रैली भी बनेगी। तो अभी ये स्टॉक जो आपको काफ़ी स्ट्रॉन्ग अर्निंग करके देगा। तो आप लोग बेफिक्र होकर जो है MAZGON DOCK SHIPBUILDERS पे पोजीशंस बना के रखिए। तो गाइस ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।